हेलो फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे केतु ग्रह की. वैदिक जोतिश के अनुसार इसे एक छाया ग्रह माना जाता है. वैदिक एस्ट्रोलॉजी के अनुसार केतु ग्रह को आध्यात्म, वैराग्य, मोक्ष तथा तांतरिक विद्याकारक माना गया है. यदि केतु कुंडली में मजबूत होता है, तो व्यक्ति को इसके अच्छे परिणाम मिलते हैं, तथा इसके प्रभाव से राजा के सामान जीवन्यापन करने में सक्षम बनता है. लेकिन कुंडली में केतु ग्रह की स्थिती, खराब होने से व्यक्ति को बाद बाद पे गुस्सा आना, छोटे से छोटे कारियों को पूरा करने के लिए जरुरत से ज्यादा परिश्रम का होना, तथा जीवन में अचानक से कोई न कोई बाधा का आना जैसी प्राबलम होती है. इन प्राबलम्स को दूर करने के लिए वैदिक एस्ट्रोलॉजी में ग्रह दोश के लिए इन ब्लेंड़ अरोमा ओयल्स का उचित मात्रा में यूज बताया गया है, जैसे फ्रेंकिनसंस, सीडर वॉड और अगर आपके ग्रह की दशा सही है, तो ये अरोमा ओयल्स का इ जुगंधित करके इन प्राबलम्स को दूर कर सकते हैं और अपने ग्रह दोश को ठीक कर सकते हैं. थैंक यू फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट ग्रह वीडियो में.